Hello friends, welcome to filmy funday join films dot com. मैं हूं आपका अपना वीरेंद्र राठौर और आज मेरे साथ हैं Pankaj Kalra जी, जो कि paramavatar shri krishna में ऋषि चार्वाक का रोल प्ले कर रहे हैं।
मैं ना तो धर्म का शत्रु हूं और ना ही अधर्म का साथी। मेरी तो एकमात्र इच्छा ये है कि इस समस्त संसार में हर एक प्राणी सुख भोगे। अपनी फिलहाल तो स्कूल में ही है, लेकिन अभी आधे घंटे में जब रिसेस की घंटी बजेगी और वो अपना टिफिन खोलेगा तो उसे खीमा नहीं बॉम्ब मिलेगा, और तुझे बेटा नहीं खीमा मिलेगा।
कहाँ है मेरा बेटा?
साहब, साहब, साहब मेरे को अंदर कर दो साहब, अंदर कर दो मेरे को साहब। मैं अपना हर गुनाह कबूल करने के लिए तैयार हूं साहब। वो, वो चावला गेस्ट हाउस का जिम्मेदार मैं था साहब। सादिक को भी मैंने ही मारा।
रमेश जी बहुत अच्छे से मिले मेरे को, बोले राजू मुझे सोना का टेस्ट बहुत अच्छा लगा। पैरेलल रोल तो नहीं, हीरो के सिस्टर का रोल है उसमें।
हीरो की सिस्टर?
क्या बात कर रही है बाबू, जोश में ऐश्वर्या ने शाहरुख की बहन का रोल किया था, तो क्या बहन बन गई?
लकी, लकी मैं बोलता हूँ गोली नहीं चलाना साले। अबे साले पहले से मुसीबत कम है क्या जो एक और पंगा ले रहा तू?
सबसे पहले वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
Pankaj ji, welcome to Join Film sir.
Thank you so much.
Okay Pankaj ji, आ, आप मैं शुरू से बात करता हूँ कि आपकी शुरुआत कहाँ से हुई, कहाँ तय किया कि मुझे Actor बनना है?
Pleasure. जी, जहां गौतम बुद्ध को ये ज्ञान हुआ कि दुनिया क्या है, जीवन क्या है, शायद वहीं मुझे भी ज्ञान प्राप्त हुआ कि भाई मुझे इस इंडस्ट्री में जाना है, Film industry में जाना है।
हम्म, Film industry में आना। ओके।
और मैं अपने आप को बहुत भाग्यशाली मानता हूँ, अपने माता-पिता के आशीर्वाद से, ऊपर वाले की कृपा से इस इंडस्ट्री में काम कर रहा हूँ। थोड़ा सा ही सही लेकिन नाम हासिल किया है
हम्म,
और बहुत ही खुश हूँ इस इंडस्ट्री में आके। एक एक पल को एंजॉय करने की कोशिश करता हूँ,
हम्म,
सबको खुश रखने की कोशिश करता हूँ, खुद खुश रहने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि जो चाहता था वो पा लिया है, वो पा रहा हूँ, वो कर रहा हूँ और आगे बहुत करना है।
अच्छी बात है। हाँ, वो काम ओके। पंकज जी, ये जो रोल है ऋषि चार्वाक का, जब कभी भी ऐसा करेक्टर आप प्ले करते हैं तो क्या उसको स्टडी करते हो कि कौन था, इसका क्या दृष्टिकोण था?
जी जी, अ, ये जब मुझे बताया गया कि ऋषि चार्वाक का कैरेक्टर है, तो मैंने अपनी तरफ से थोड़ा सा उनके बारे में जानने की कोशिश की और स्क्रिप्ट पढ़ने के बाद मुझे मालूम हुआ कि ऋषि चार्वाक ऐसे ऋषि थे जिनका अपना एक अलग दर्शन था। उनका ये कहना था कि भैया जिंदगी एक ही है, जीवन एक ही है, जन्म एक ही है, पुनर्जन्म या आने वाला कोई जन्म नहीं है, तो आप इस जीवन में खुश रहें,
हम्म,
जो भी करना चाहते हैं वो इस जीवन में कर लें, पूरी तरह जिएं।
पूरी तरह जियो। हम्म।
उनका तो ये भी कहना है कि चाहे कर्ज लेके आपको घी पीना पड़े फिर भी कीजिए, पर इस मामले में मैं ऋषि चार्वाक से उतना सहमत नहीं हूँ।
अच्छा।
मैं अपने पिताजी के विचारों से ज़्यादा सहमत हूँ कि भैया घी भी पीना है तो मेहनत करके घी पियो, कर्ज लेके करने की ज़रूरत नहीं है।
हाँ हाँ। हाँ।
बाकी ऋषि चार्वाक का अपना एक विचार था कि वो भगवान को नहीं मानते थे।
हम्म।
ये कैरेक्टर है जो मैं प्ले कर रहा हूँ, अपनी तरफ से कोशिश कितना सफल हो पाता हूँ ये ऑडियंस तय करेगी। अगर उनको पसंद आता है तो मुझे बहुत खुशी होगी।
इसका मतलब ये हुआ कि जब आप स्टडी करते हैं, रिसर्च करते हैं, तो करेक्टर को और अच्छा समझ पाते हैं और अच्छा पोर्ट्रेट कर पाते हैं।
जी डेफिनेटली, डेफिनेटली। और जब हम इस कैरेक्टर के गेटअप में होते हैं तो फिर हम वो कैरेक्टर ही होते हैं।
हम्म।
हम Pankaj Kalra या फॉर दैट मैटर कोई भी Actor जो प्ले करने की कोशिश करता है किसी भी कैरेक्टर को, तो वो चाहता है कि वो उस कैरेक्टर में डूब जाए और उस कैरेक्टर के हिसाब से बोले, सोचे, चले फिरे, सब कुछ करे।
हम्म। तो इस प्रोफेशन की सबसे बड़ी खास बात है कि आप किसी करेक्टर के बारे में पढ़ते रिसर्च करते हैं तो आपका ज्ञान और बढ़ जाता है, जो और किसी प्रोफेशन में पॉसिबल।
डेफिनेटली। इससे पहले मुझे ऋषि चार्वाक के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं थी, लेकिन जब मुझे ये कैरेक्टर ऑफर हुआ और मैंने पढ़ा इस कैरेक्टर के बारे में, जब स्क्रिप्ट्स पढ़ी और जब डायलॉग्स अपने पढ़े, तो मुझे बहुत ताज्जुब हुआ कि एक ऐसा भी ऋषि था, एक ऐसे भी ऋषि थे जो इस तरह के विचार रखते थे कि वो भगवान को नहीं मानते बल्कि वो इसी जीवन में पूरी तरह से बिलीव करते हैं और पूरा जीना चाहते हैं।
राइट। सब कुछ कर ले। हम्म।
तो दैट्स वेरी सरप्राइजिंग. हमारे ग्रंथों में बहुत ऐसी चीज़ें हैं जिनसे आम लोग उतने वाकिफ नहीं हैं, but all thanks to serials like paramavatar shri krishna जो इतना ज्ञान बांटते हैं लोगों में।
हम्म। हम्म।
हमको कई ऐसी चीज़ें हैं जो पहले पता नहीं होती थी, लेकिन इन माइथोलॉजी सीरियल्स, जिनको हम माइथोलॉजी कह सकते हैं, मैं इनको सत्य मानता हूँ कि ऐसे कैरेक्टर्स थे, हमारे भगवान श्री कृष्ण थे, हैं, सर्वव्यापी हैं।
हम्म। ओके, इसके अलावा कौन कौन से और प्रोजेक्ट किए पंकज जी आपने?
मैंने आ, कुछ एक फिल्म्स की हैं, जैसे थोड़ा पीछे जाना चाहूँगा, जैसे Rock On, Luck by Chance, Musafir, Krrish three, Shootout at Wadala, Kick और कुछ एक फिल्म्स हैं जो आ, मैंने की हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अलग अलग कैरेक्टर्स करने को मिले। ये मैं आपको बता रहा था कि इस लाइन का ये मज़ा है कि आप हर रोज़ एक नया कैरेक्टर प्ले करते हैं, नई ज़िंदगी जीते हैं, नए लोगों के बारे में जानते हैं, नई चीज़ों के बारे में जानते हैं, which is a very wonderful thing.
नया जी। हम्म। हम्म। ये अब तो बड़ा आसान है आपके लिए सोचना कि आज आप काम कर रहे हैं, एस्टेब्लिश हैं और ये प्रोफेशन में जो कि आपका शौक था, लेकिन जब गया में पहली बार आपने डिसाइड किया तो कितने लोगों को ये सुसाइडल मिशन लगा था?
जी।
एक्चुअली सभी को, सबने कहा कि अरे यार क्या ये सोच रहा है तू, मतलब कहाँ।
<laughs>
पर तब मेरा ये मानना था कि एक छोटा सा मुझे याद आता है, ईश्वर के बारे में ऐसा किसी ने कहा था कि जब दांत न थे तब दूध दिया, जब दांत दिए तो अन्न भी देगा।
हम्म।
तो मेरा ये मानना था कि जब ईश्वर ने मेरे दिमाग में ये सोच डाली है तो इसका कोई ना कोई रास्ता, कोई ना कोई तरीका ज़रूर वो बताएंगे और वो करेंगे।
सोचा होगा, बताएंगे। हम्म।
तो ईश्वर पे विश्वास था, है और रहेगा कि जब उन्होंने मेरे लिए ऐसा सोचा तो आज इस इंडस्ट्री में हूँ।
आज हम्म।
माता पिता का आशीर्वाद है, दोस्तों की दुआएं हैं, ब्लेसिंग्स हैं।
हम्म।
आगे बहुत कुछ करना है अभी तो मुझे लगता है शायद फाइव परसेंट भी नहीं किया मैंने।
राइट राइट तो अभी और किस तरह के जो काम है, मतलब आप एक्टिंग के अलावा क्या और भी किसी प्रोफेशन को ट्राई कर रहे हो या सिर्फ एक्टिंग है अभी?
नहीं, मैं एक्टिंग में हूँ, लेकिन मैं साथ में वॉइस एक्टिंग भी करता हूँ।
जी, आपकी आवाज़ बहुत कमाल की है।
मैं thank you so much, blessings, ईश्वर का आशीर्वाद है।
हाँ।
मैं कमर्शियल्स के लिए और आ, आ, कुछ एक चैनल्स हैं, एवीज़ हैं, Discovery channel, National Geographic channel में किया करता था, हिस्ट्री चैनल, बीबीसी, इनके लिए अपनी आवाज़ लेंड करता हूँ और मज़ा आता है।
हम्म। वो भी वॉइस एक्टिंग ही है।
It's voice acting, it's voice acting.
right हाँ। तो ये एक अच्छी बात है कि एक एक्टर के तौर पे अगर आप वॉइस एक्टिंग करते हैं, डबिंग करते हैं या नरेशन वॉइस ओवर करते हैं, तो सर्वाइवल के लिए भी और एड ऑन के लिए भी बहुत अच्छा एक ऑप्शन है।
जी जी जी। आपको हर दिन एक नया एक्सपीरियंस होता है।
हम्म।
जब आप वॉइस एक्टिंग कर रहे होते हैं किसी कमर्शियल के लिए, किसी कैरेक्टर के लिए जब आप डब कर रहे होते हैं, तो आप उसकी एक्टिंग को या तो हूबहू कर रहे होते हैं या उसको और बेहतर कर रहे होते हैं with the help of the director and the supervisor, which is a very nice thing.
हम्म। बेहतर है। hmm hmm
I mean, आप जैसे मैंने बताया, आप हर दिन कुछ नया सीखते हैं और अपनी परफॉर्मेंस को और बेटर कैसे कर सकते हैं।
हम्म हम्म
It's a learning process. हम ज़िंदगी भर सीख सकते हैं, सीखना चाहें तो।
हम्म।
तो मैं हर दिन नया सीखने की कोशिश करता हूँ, सीखता हूँ।
Thank you Pankaj ji, thanks a lot, thank you.
It's a pleasure. Thank you so much. God bless.
तो ये थे Pankaj Kalra जी जो कि इस सीरियल में काम कर रहे हैं और बहुत अच्छी अच्छी बातें इन्होंने बताई। मेरी तो एक बात पे बहुत ही मुझे सरप्राइज़ भी लगा और आज बहुत खुश हूँ क्योंकि मैं ज्ञान ऋषि चार्वाक से लेके जा रहा हूँ कि जब दांत ना थे तो दूध दिया और जब दांत दिए हैं तो अन्न भी मिल ही जाएगा। मतलब अगर आपने सपना देखा है अपने मन चाहे चीज़ को प्रोफेशन बनाने का, तो कहीं ना कहीं वो पूरा ज़रूर होगा, बस आपको निरंतर प्रयास करता रहना पड़ेगा सही दिशा में, सही तरीके से। आप जो सेलिब्रिटीज़ के इंटरव्यू हैं उनको तो देखें, लेकिन इसके अलावा फेक audition पर बहुत सारे वीडियोस मैंने बनाए, उनको देखें। audition के प्रोसेस के बारे में, audition के इंट्रो के बारे में, उनको भी देखें। इसके अलावा मैंने बताया कि हाइट मैटर करती कि नहीं करती, एज के बारे में, इंग्लिश के बारे में, इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल वीडियो हैं। कैसे आप इंडस्ट्री में सक्सेसफुल हो सकते हैं, कितने तरह के जॉब अवेलेबल हैं इंडस्ट्री में उसके बारे में है, फिल्म मेकिंग के बारे में है, सिंगिंग के बारे में है, स्क्रिप्ट राइटिंग के बारे में है। तो ये सारे वीडियोज़ आप अच्छे से देखिए। तो अगले वीडियो में फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए, जमे रहिए। All the very best.
I can, I will join films someday.
हो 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 मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम करेंगे JoinFilms एक दिन।